So what is up guys, कैसे हैं आप सभी लोग? तो भाई आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ 2023 Toyota Innova Crysta Diesel के बारे में। सारे वेरिएंट्स के फीचर्स हमारे पास आ चुके हैं, किस वेरिएंट में कौन-कौन से फीचर रहने वाले हैं। सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि इसमें हमें चार वेरिएंट्स देखने को मिलने वाले हैं, G, GX, VX और ZX। तो जैसा कि आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा, Innova Crysta में सिर्फ और सिर्फ diesel engine ही देखने को मिलेगा, साथ ही साथ कोई भी ऑटोमेटिक गियरबॉक्स अवेलेबल नहीं कराया जाएगा। टोयोटा ने अपनी Innova Crysta को एक माइनर फेसलिफ्ट के साथ इंडियन मार्केट में रिलीज करने का सोचा है। साथ ही साथ इस गाड़ी के बुकिंग्स को ओपन कर दिया गया है, जहां पे आप पचास हजार रुपए देके इस गाड़ी को बुक करा सकते हो। इस गाड़ी को प्रीमियम इनोवा हाई क्रॉस के साथ बेचा जाएगा। अगर आप लोगों को दोनों ही गाड़ियों के कंपेरिजन वीडियो को देखना है तो ऊपर कार्ड में मैं लिंक कर दूंगा, जहां से आप उस वीडियो को वॉच कर सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं 2023 Innova Crysta के फ्रंट फेशिया के बारे में। तो ये गाड़ी हमको काफी ज्यादा सिमिलर देखने को मिल जाती है 2022 Innova Crysta से, जहां पे हमें इसमें थोड़ा सा अपडेटेड फ्रंट फेशिया देखने को मिलता है, थोड़ी सी छोटी और प्रोमिनेंट फ्रंट ग्रिल देखने को मिल जाती है, साथ ही साथ रीडिजाइन फॉग लैंप इस गाड़ी में प्रोवाइड किए गए हैं। Innova Crysta के साथ हमको 2.4 लीटर diesel engine देखने को मिलता है, जो कि 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ पेयर देखने को मिलेगा। कोई भी पेट्रोल इंजन और ऑटोमेटिक गियरबॉक्स के साथ इस गाड़ी को प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। टॉप एंड वेरिएंट की बात करता हूं तो ZX ट्रिम इसका टॉप एंड वेरिएंट रहने वाला है, वहीं G बेस, GX और VX ट्रिम्स रहने वाले हैं। सारे के सारे ट्रिम्स ZX ट्रिम जो कि टॉप एंड वेरिएंट ट्रिम है उसको छोड़ के 7 और 8 सीट लेआउट में अवेलेबल कराए जाएंगे। अब बात कर लेते हैं बेस वेरिएंट के बारे में, जो कि रहने वाला है 2023 Innova Crysta G MT। ये गाड़ी हमको 7 और 8 सीटर कॉन्फ़िगरेशन के साथ अवेलेबल कराई जाएगी। इसमें हमें black radiator grille, halogen headlamp, 16 inch steel wheels with wheel covers, multi information display, air conditioner, rear seat recline, tilt and telescopic steering wheel, cooled glove box, 60-40 split second row seat जो कि 8 सीटर में रहने वाला है, driver and passenger airbag, driver knee airbag, ABS with EBD, hill hold assist जैसे फीचर देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं 2023 Innova Crysta GX variant के बारे में। ये गाड़ी भी हमको 7 और 8 सीट लेआउट के साथ देखने को मिल जाएगी। इस गाड़ी में हमको बेस वेरिएंट से कौन-कौन से फीचर एक्स्ट्रा देखने को मिल जाएंगे, वो रहने वाला है chrome headlamp surround, 16 inch alloy wheels, touch screen infotainment system, 4 speaker audio system, Apple CarPlay, Android Auto, steering mount controls, speed sensitive auto door locks. अब बात कर लेते हैं VX वेरिएंट के बारे में, जो कि हमको 7 और 8 सीट लेआउट के साथ देखने को मिल जाएगा। इस गाड़ी में हमको एडिशनल कौन-कौन से फीचर्स देखने को मिल जाएंगे GX वेरिएंट से, वो रहने वाले हैं ग्लॉस ब्लैक ग्रिल जिसमें सिल्वर एक्सेंट भी देखने को मिलेगा, auto projector headlamps, LED fog lamp, ambient lighting, auto climate control, driver seat height adjust, 6 speaker audio system, keyless entry, push start stop button, cruise control, fast charging USB port, front parking sensor और आइसोफिक्स माउंट्स देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं टॉप एंड वेरिएंट के बारे में, जो कि रहने वाला है 2023 Innova Crysta ZX variant.
इस गाड़ी में हमको VX variant से क्या एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा उसके बारे में बात करते हैं। इसमें हमें स्पीडोमीटर में ब्लू इल्यूमिनेशन देखने को मिल जाएगा, पावर ड्राइवर सीट्स देखने को मिल जाएंगी, पडल लैंप्स देखने को मिल जाएंगे, पिकनिक टेबल्स देखने को मिल जाएंगी रियर सीट्स के लिए, साथ ही साथ कर्टेन और साइड एयरबैग्स प्रोवाइड किए जाएंगे। अब बात कर लेते हैं Innova Crysta Diesel के एक्सपेक्टेड प्राइसिंग के बारे में। तो Toyota Innova Crysta का डीजल का एक्सपेक्टेड प्राइस रहने वाला है 20 लाख, जो कि एक्स शोरूम प्राइस है। साथ ही साथ अगर मैं टॉप एंड वेरिएंट की बात करता हूं तो वो करीब करीब 27 लाख रुपीस तक हमको देखने को मिल जाएगा। अगर मैं कंपेयर करता हूं इस गाड़ी को Innova Hycross hybrid lineup से, तो Innova Hycross hybrid lineup start होता है 24 लाख रुपीस से, जो कि इसका VX variant है। साथ ही साथ जाता है 28.97 लाख रुपीस से, जो कि टॉप एंड स्पेक देखने को मिल जाता है इनोवा हाईक्रॉस का ZX option. अगर मैं अपडेटेड Innova Crysta की बात करता हूं तो कोई भी डायरेक्ट कंपटीशन इसके साथ नहीं देखने को मिलता है, सिर्फ इसकी अपनी इनोवा हाईक्रॉस के साथ कंपटीशन है। साथ ही साथ टाटा सफारी और महिंद्रा XUV 700 से थोड़ा बहुत कंपटीशन देखने को मिल जाएगा। तो चलो यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, और मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में।